Hello everyone, welcome back to DAKSHTA Academy channel. तो कैसे हैं आप सब और कैसी चल रही है आपकी स्टडीज़? तो कोरोना वायरस के बाद एक से एक नई बीमारी हमारे सामने आकर खड़ी हो गई है। पहले आया Black Fungus, उसके बाद आता है White Fungus जो उससे भी ज़्यादा खतरनाक था, और अब Black Fungus और White Fungus इन दोनों से ही खतरनाक एक और Fungus हमारे सामने आके खड़ा हो गया है और वो है yellow Fungus. तो इसके बारे में आज हम देखेंगे क्या है yellow Fungus, कहाँ इसका फर्स्ट केस देखा गया, क्या लक्षण है, क्या इसका ट्रीटमेंट है, क्या हमें प्रिकॉशंस लेनी चाहिए ताकि yellow Fungus से हम इसके संक्रमण में आए, इन्फेक्शन में आए तो हम जो है वो बच सकें। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले। सब्सक्राइब कर ले पहले तो, उसके बाद बेल को प्रेस कर ले ताकि मेरी वीडियो जब भी आती है आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दूसरा, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो शुरू करें। तो yellow Fungus, तो yellow Fungus का जो सबसे पहले जो केस देखा गया वो कहाँ देखा गया? उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में। तो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में एक पर्सन थे 45 ईयर ओल्ड, वो कोरोना से रिकवर हो चुके थे, उनको कोरोना हुआ था लेकिन अब उनसे रिकवर हो चुके थे। उसके बाद उन्हें अपनी बॉडी में काफ़ी लक्षण दिखाई दिए कि उन्हें भूख कम लगती थी, कमज़ोरी महसूस होती थी और उन्हें आंखों से धुंधला दिखने लग गया था। तो इसके लिए वो ईएनटी सर्जन के पास गए। तो ईएनटी सर्जन ने जब उनकी प्रॉब्लम देखी तो पहले उन्होंने कोशिश की कि सीटी स्कैन के थ्रू पता लगाया जाए कि इनको प्रॉब्लम क्या है। तो देखा गया कि सीटी स्कैन में yellow Fungus का जो इन्फेक्शन है उसका बिल्कुल पता नहीं लग पाया। अगर कंपेयर करें हम जो बाकी Black Fungus और White Fungus या कोरोना वायरस में भी सीटी स्कैन में जो है हमें इन्फेक्शन का पता लग जाता है, लेकिन yellow Fungus सीटी स्कैन में इसके इन्फेक्शन का पता नहीं लगता। तो कैसे पता लगा इसका? इसका जब सर्जन ने उस 45 ईयर ओल्ड पर्सन की जब नेज़ल एंडोस्कोपी की, तो याद रखिए क्या है, नेज़ल एंडोस्कोपी, तो इसके ज़रिए पता लग पाया कि जो वह व्यक्ति है वो आपका yellow Fungus से इन्फेक्टेड है। तो याद रखिए नेज़ल एंडोस्कोपी से yellow Fungus का पता लग पाता है। तो और एक और चीज़ उन सर्जन ने ये भी कहा कि ये पहला केस है जब उन्होंने देखा कि ह्यूमन बींग्स में भी जो है yellow Fungus देखा गया। इससे पहले अगर देखा जाए तो जो आपके जीव है, छिपकली है, गिरगिट है, उनमें yellow Fungus के केसेस देखे गए थे, लेकिन ह्यूमन बींग्स में ये पहला केस है जो yellow Fungus का देखा गया। तो ये था थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कि yellow Fungus है क्या, कहाँ इसका फर्स्ट केस मिला। तो ये भी जो yellow Fungus है ये भी आपका फंगल इन्फेक्शन है, Black Fungus और White Fungus की तरह। Fungus या फिर जो कवक, जो रोग, कवक से होने वाली ये फंग, जो है ये रोग है, कवक यानी कि Fungus से होने वाली यह है डिजीज है Black Fungus. उसके बाद इसके बारे में हम दूसरी चीज़ देखते हैं कि दूसरा पॉइंट लिखा हुआ है मैंने, इंटरनल बॉडी।
White fungus में हमने बात की थी कि वो इन्फेक्शन हमारी जो त्वचा पर हमें देखने को मिल जाता है, जो अपनी स्किन पर देखने को मिलता है, जिससे हम पता लगा देते हैं कि वो पर्सन जो है White Fungus इन्फेक्टेड है। लेकिन जो yellow Fungus है ये आपके इंटरनल बॉडी यानी कि जो आपका अंदरूनी शरीर है उसको प्रभावित करता है, जिसके कारण जिसके कारण जो है, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर ये इन्फेक्शन जो है यह करता है, तो इसकी इन्फेक्शन के बारे में हमें काफ़ी देर से पता लग जाता है, जिससे कि ऑलरेडी हमारे ट्रीटमेंट में देरी हो जाती है। इसी के कारण जो है इसलिए कहा गया है कि जो yellow Fungus है Black Fungus और yellow Fungus से कहीं गुना अधिक जो है खतरनाक है। क्यों? क्योंकि ये हमारे इंटरनल बॉडी अंदरूनी शरीर पर जो है शुरुआत में इन्फेक्शन करता है, जिसके कारण देरी से इन इस इन्फेक्शन का पता लग पाता है और देरी से ही इसका ट्रीटमेंट शुरू होता है। क्लियर? तो ये रीज़न है कि ये दोनों Fungus से ज़्यादा खतरनाक है। उसके बाद हम देखते हैं कि इसके क्या सिम्टम है, क्या जो है लक्षण है कि अगर किसी व्यक्ति में कोई लक्षण देखे गए तो हम कैसे पता लगाएं कि वो yellow Fungus के है। तो पहला जो है व्यक्ति काफ़ी कमज़ोरी महसूस करता है, उसका वेट काफ़ी कम हो जाता है, और तीसरा जो है जो वो कुपोषित हो जाता है, माल न्यूट्रिशन दिख माल न्यूट्राइज्ड दिखने लग जाता है, कुपोषित दिखने लग जाता है। तो अगर आप भी जो है कोरोना वायरस से अगर ठीक हो चुके हैं और ये सब लक्षण आपको देखने को मिलते हैं, क्या क्या मैंने क्या क्या बोले, याद रखिए, आप कोई भी डिजीज़ हो आपको तभी इन्फेक्ट कर पाती है जब आपकी इम्यूनिटी जो है वो वीक हो जाती है। और Black Fungus हो, White Fungus हो या yellow Fungus हो, इन ये तीनों ही Fungus आपकी बॉडी को क्यों इन्फेक्ट कर पा रहे हैं? क्योंकि आप कोरोना वायरस जब आपको हो जाता है, चाहे आप उसके बाद ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन आपकी इम्यूनिटी जो है वो वीक हो जाती है। उसके बाद ये जो Fungus है आपकी बॉडी पर अटैक करते हैं। तो जब कोरोना वायरस के बाद जब व्यक्ति ठीक भी हो जाता है, उसकी इम्यूनिटी लेकिन वीक रहती है, जिसके कारण ये जो इन्फेक्शन है आपकी बॉडी पर अफेक्ट करता है। जिससे कि क्या होगा कि अगर आपको लगता है, याद रखिए कि अगर आपके आसपास भी या फिर आप भी अगर कोरोना वायरस से चाहे रिकवर हो चुके हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको वीकनेस आ रही है, आपको वज़न जो आपका वेट जो है वो तेज़ी से कम हो रहा है, अगर आपका जो लोग आपको टोकने लग गए हैं, आपको थकान महसूस होती है, कुछ खाने पीने का मन नहीं करता, अजीब सा लगता है, घबराहट होती है, तो आप तुरंत डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। तो ये जो है जो अभी डिस्कस किए कुछ तीन चार लक्षण हैं yellow Fungus के जो कोरोना वायरस रिकवर्ड पेशेंट में देखे गए हैं, जो कि yellow Fungus से इन्फेक्टेड पाए गए हैं। क्लियर? तो ये था इनके सिम्टम के बारे में। उसके बाद आफ्टर इफेक्ट, यानी कि ये तो शुरुआती लक्षण हमने देखे। उसके बाद जब हम पता लगा लेते कि हाँ भाई वो तो yellow Fungus है, यानी कि वो पूरी तरह से yellow Fungus से अगर जो व्यक्ति है वो इन्फेक्टेड हो चुका है, उसकी बॉडी जो है उसके पूरी तरह से चपेट में हो आ चुकी होती है। उसके बाद हम देखते हैं कि जो व्यक्ति है वो काफ़ी लिथार्जी हो लिथार्जी हो जाता है, यानी कि उसकी जो बॉडी है उसका जो किडनीज़ है वो फेल हो सकती है, मल्टीपल ऑर्गन फेलियर।
तो मल्टीपल ऑर्गन फेलियर जैसी जो जो है बीमारी जो है वो व्यक्ति में पाई जाती है। उसके बाद जो भूख ना लगना, उस वीक हो जाना, शरीर पूरी बॉडी जो है वो पेन रहती है, थकावट रहती है हमेशा। और जो हमने दो तीन लक्षण यहाँ पे शुरू में डिस्कस किए वो भी आप ऐड कर सकते हैं। मेन आपको चीज़ याद रखनी है कि जो बॉडी का जब आप पूरी तरह से yellow Fungus के चपेट में आ जाते हैं, उसके बाद जो है व्यक्ति का क्या हो जाता है, उसके मल्टीपल ऑर्गन फेलियर भी हो सकते हैं। साथ ही अगर आपकी बॉडी में कोई भी अगर घाव हो, जैसे कोई भी अगर आपको चोट लगी हो, तो उससे जो है आपका मवाद यानी कि पस सी पस जो है वो बहने लग जाती है। यानी कि ये yellow Fungus क्या करेगा कि अगर आपका जो वो चोट है तीन या चार दिन में ठीक हो जानी चाहिए थी, तो उसका जो ठीक होने का जो टाइम है उसको डिले कर देगा। तो आपके घाव भरने का जो टाइम है, आपके वुंड का जो हीलिंग है, उसके जो टाइम को ये डिले कर देता है, ताकि जिससे कि क्या होगा, आपकी बॉडी में और इन्फेक्शन जो है वो फैलता है। तो याद रखिए मल्टीपल ऑर्गन फेलियर, और इसके अलावा माल न्यूट्रिशन तो हो ही जाते हैं। साथ में याद रखिए कि जो घाव है वो देरी से भरता है। आपके अगर बॉडी में घाव होगा तो उससे जो है मवाद है, पस बहनी शुरू हो जाती है अगर आप yellow Fungus से इन्फेक्टेड हो जाते हैं। तो ये थे आफ्टर इफेक्ट कि अगर आप yellow Fungus से पूरी तरह इन्फेक्टेड हो जाते हैं तो क्या क्या होता है। उसके बाद है ट्रीटमेंट कि इसका ट्रीटमेंट क्या है। तो Black Fungus में मैंने इंजेक्शन का नाम बताना भूल गई थी, तो यहाँ पे आप नोट कर सकते हैं। वहाँ पर मैंने ये बताया था कि इसके लिए एंटी जो फंगल मेडिसिन दी जाती है, इसमें भी सेम दी जाती है। उसके लिए एक इंजेक्शन लगा जाता है, एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन। कौन सा इंजेक्शन? एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन जो है yellow Fungus के पेशेंट्स को दिया जाता है ताकि वो ठीक हो सके। और लास्ट और मोस्ट इम्पोर्टेंट कि प्रिकॉशंस हम क्या लें, क्या बचाव जो है हम करें कि हम येलो जो Fungus है इससे बच पाए। सबसे पहले तो कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स पे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो है उनकी इम्यूनिटी कम हो जाती है तो उन पर जब जो अफेक्ट करता है, तो कोविड पॉजिटिव पेशेंट जो है यानी कि जो रिकवर भी हो चुके हैं वो अपना तुरंत इलाज करवाए अगर आपको थोड़ा सा भी लक्षण देखने को मिलता है। दूसरा, अपने आसपास जो है सफाई रखें, क्लीनलीनेस मेंटेन करें, क्योंकि आपका क्या है फंगल इन्फेक्शन है जो गंदगी में ज़्यादा फैलता है। जो ह्यूमिडिटी को कम रखे, यानी कि नमी में जो आपके बैक्टीरियाज है, Fungus है, ये जल्दी पनपते हैं, तो ह्यूमिडिटी या नमी को ना बनाए, नमी को दूर रखे, ह्यूमिडिटी अपने Environment में ना बने ना बनने दें, एंड ह्यूमिडिटी जो साफ़ सफाई रखें। उसके अलावा जो अगर आप देखें कि अगर जो बासी भोजन है और जो गंदा पदार्थ है वो हटा दें, बासी भोजन को बिल्कुल भी सेवन ना करें, बासी भोजन को ना खाएं, और जो गंदे पदार्थ है आस, आपके आसपास उसको भी हटा दें। तो जो भी आपको सोर्स लगता है कि इससे जो है फंगल इन्फेक्शन हमारे आसपास फैल सकता है, उन सभी चीज़ों को आप अपने Environment से हटा दें। तो ये सब जो है प्रिकॉशंस हम छोटी छोटी ले सकते हैं अपनी जो है आसपास की साफ सफाई रखकर। तो ये था पूरा आज का टॉपिक कि yellow Fungus है क्या। याद रखें इसके जो आफ्टर इफेक्ट बहुत सीवियर है, मल्टीपल ऑर्गन फेलियर। और दूसरी चीज़ मैंने क्या बताया कि अगर आपको कोई घाव है तो वो तेज देरी से भरता है, उस घाव से क्या होगा, आपकी पस या फिर जो मवाद है वो बहने लग जाती है। क्लियर? तो ये था yellow Fungus क्या है, क्या इसके लक्षण हैं, क्या इसका प्रभाव होता है, क्या इसका ट्रीटमेंट है और क्या हमें इससे लेकर जो है बचने के प्रयास करना चाहिए और क्यों ये Black Fungus और White Fungus से ज़्यादा, कई गुना ज़्यादा खतरनाक है, ये हमने आज की वीडियो में डिस्कस किया। I hope आपको समझ आ गया हो। वीडियो को प्लीज़ शेयर करें और चाहें तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, Telegram, Twitter, उनका लिंक भी मैं नीचे दे दूँगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much.